हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल मिशन बोर्ड जम इक्कीस में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपसे पूछेंगे हम 10 प्रश्न, यानी साइंस सब्जेक्ट का 10 प्रश्न आपसे पूछेंगे, जिसमें आपको 8 प्रश्न सही करके दिखाना है। आप लोग मान लीजिए इतना दिन से मेहनत कर रहे हैं और इसमें से 8 क्वेश्चन सही ना नहीं हो तो आपका मेहनत तो बेकार जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आप लोग इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें और आप लोग यानी आंसर आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में करना है और आपको मिलेंगे यानी पाँच सेकेंड टाइम देंगे आपको और उसके बाद हम आंसर खुद बताएंगे। आप लोग कमेंट करना है, यानी आप लोग को टाइम ज़्यादा लेना है तो वीडियो को पॉज करके आप लोग आंसर दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटे से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज का जो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज यानी किसने की थी? ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, फैराडे ने, मैक्सवेल ने, एम्पियर ने या फ्लेमिंग ने। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज यानी किसने की थी? फैराडे ने किया था, मैक्सवेल ने किया था या एम्पियर ने किए थे या फ्लेमिंग ने किए थे? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर की हम लोग बात कर ले तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, फैराडे हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? तो फैराडे ने किए थे, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, एक बार और बता दें आप लोगों को कि आप लोगों को आंसर कमेंट बॉक्स में करना है, कमेंट बॉक्स में, और पाँच सेकेंड हम टाइम देंगे आप लोगों को। देखिए आज का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी विद्युत जनित्र का सिद्धांत आधारित है। विद्युत जनित्र का यानी सिद्धांत आधारित है। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। पहला ऑप्शन है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर, प्रेरित विद्युत पर, विद्युत चुंबक प्रेरण पर या प्रेरित चुंबकत्व पर। विद्युत जनित्र का सिद्धांत यानी आधारित है। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विद्युत चुंबक प्रेरण पर। विद्युत जनित्र का जो सिद्धांत है वह है विद्युत चुंबक प्रेरण पर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीकरणीय ऊर्जा का यानी स्रोत है। नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। जीवाश्म ईंधन, सौर ऊर्जा, कोयले से प्राप्त ऊर्जा, प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा। नवीकरणीय ऊर्जा का यानी स्रोत है जीवाश्म ईंधन, सौर ऊर्जा, कोयले से प्राप्त ऊर्जा, प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा।
तो फ्रेंड्स आप लोग बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, सौर ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए फ्रेंड्स जो चौथा क्वेश्चन है, एक उत्तम ईंधन है। ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, कोयला, लकड़ी, पेट्रोलियम, इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से कमेंट कीजिए कि एक उत्तम ईंधन कौन है। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आप लोग बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी इसमें हम ऑप्शन देना भूल गए, यानी डी ऑप्शन में हम आप लोग दे दीजिएगा, यानी जौ गैस, ठीक है, जौ गैस होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे ऑप्शन देना भूल गए हैं, इसका राइट आंसर होगा जौ गैस, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनवीकरणीय यानी ऊर्जा का स्रोत है, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। ऑप्शन देखिए, जीवाश्म ईंधन, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा। यानी अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है जीवाश्म ईंधन, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा या विद्युत ऊर्जा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, जीवाश्म ईंधन हो जाएगा। और नवीकरणीय ऊर्जा का जो स्रोत है वह है जीवाश्म ईंधन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्ता तथा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया के फलस्वरूप निम्न में से कौन सा गैस बनता है? यानी जस्ता तथा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया के फलस्वरूप, यानी हम लोग जब जस्ता और तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया कराते हैं तो उसके जो फलस्वरूप यानी जो यानी लास्ट में यानी जो गैस बनता है वह कौन सा गैस होता है? CO2 होता है, N2 होता है या H2 होता है या SO2 होता है। तो फ्रेंड्स आप लोग बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, SO2, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई तत्व ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करती है, यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व हो सकता है। यानी कोई तत्व ऑक्सीजन के साथ यानी अभिक्रिया करता है, यानी रिएक्शन करता है तो उसका उच्च गलनांक वाला जो यौगिक निर्मित करता है, यानी जो यौगिक वह बनाता है वह होता है उच्च गलनांक वाला, ठीक है। यह यौगिक जल में विलय या यह तत्व हो सकता है, यानी यह जो तत्व है यानी जो तत्व है वह जल में विलय है, तो यह इस कौन सा तत्व होगा? चलिए सी ए होगा, सी होगा, एस आई होगा या एफ ई होगा।
तो फ्रेंड्स आप लोग बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सी ए हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कैल्शियम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लवण है? निम्नलिखित में से कौन लवण है? ऑप्शन देखिए H C L, N A O H, K two S O four, N H four O H. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, के टू एस ओ फोर जो लवण है वो है K two S O four. Friend जितने भी प्रश्न पूछ रहे हैं वो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और लास्ट क्वेश्चन तक आप लोग बने रहे और लास्ट क्वेश्चन का भी आंसर जल्द कमेंट कीजिएगा लोग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है। ऑप्शन देखिए 22 कैरेट में, 24 कैरेट में, 20 कैरेट में या 12 कैरेट में शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, 24 कैरेट में। हम लोग शुद्ध सोना यानी जो प्योर सोना होता है उसको व्यक्त कितने में करते हैं तो 24 कैरेट में करते हैं। और यह क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन जितने टॉप 10 क्वेश्चन लेकर आए इस वीडियो में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव्य होता है? कौन सा अधातु कमरे के यानी ताप पे द्रव्य होता है? तो आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए। ब्रोमीन होता है, पारा होता है, तांबा होता है या एल्युमिनियम होता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। कौन सा यानी अधातु कमरे के यानी द्रव्य अवस्था में पाया जाता है तो वह ब्रोमीन होता है। तो फ्रेंड्स इसी के आधारित एक और क्वेश्चन आपसे पूछते हैं कि कौन सा धातु कमरे के ताप पे यानी द्रव्य होता है, और चार ऑप्शन यही ऑप्शन में से आप लोगों को कमेंट करके बताना है। तो फ्रेंड्स आप लोग जरूर कमेंट कर बताइएगा कि आप लोग 10 क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन सही किए। चलिए आज का वीडियो में इतना ही, और वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।